Namaskar, कैसे हो आप लोग। आज हम बात करेंगे कि thyroid किस किस कारण से होता है, what is the trigger factor of thyroid. इससे पहला वीडियो में मैंने बताया था thyroid प्रॉब्लम क्या होता है, thyroid का एनाटॉमिक मैंने दिखाया था आपको, और हाइपर और हाइपोथायराइडिज्म हो जाता है तो हमारे फिजियोलॉजिकल चेंजेस क्या होता है जिसको हम क्लिनिकल सिम्टम्स बोलते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला है, आप अवश्य देखिए तो आपको क्लियर सब कुछ समझ में आ जाएगा। इसमें हम सिर्फ जानेंगे कि thyroid की जो समस्या होती है, चाहे हाइपरथायराइडिज्म हो या हाइपोथायराइडिज्म हो, वो क्यों होता है। Main causes of thyroid problem, iodine deficiency. Thyroid gland से दो प्रकार का हार्मोन बनता है जिसको t4 और t3 बोलते हैं। t4 को थायरॉक्सिन बोलते हैं जो 4 आयोडाइड एटम का बना होता है। t3 को ट्री आयोडोथायरोनिन बोलते हैं जो 3 आयोडाइड एटम का बना होता है। अगर आपके शरीर में आयोडीन की डिफिशेंसी है, आयोडीन की कमी है, तो thyroid ग्लैंड एडिक्वेट अमाउंट में t4 और t3 produce नहीं कर पाता है, जिससे आपको thyroid की समस्या आ सकती है। जब आयोडीन डिफिशेंसी होगा तो आपको हाइपोथायराइडिज्म का प्रॉब्लम होगा। ऑटो इम्यून डिजीज़, हमारे शरीर में बहुत सारी ऐसी बीमारियां होती है जो ऑटो इम्यून डिजीज़ के कारण होता है, उसमें एक thyroid प्रॉब्लम भी होता है। ऑटो इम्यून डिजीज़ का मतलब है कि हमारे शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र है जिसको इम्यून सिस्टम बोलते हैं, और इम्यून सिस्टम का काम है कि बाहर बाहर से जो भी बैक्टीरिया वायरस आता है, जो पैथोजेंस बोलते हैं, जिस जो हमको हार्म पहुंचाएगा, उससे प्रोटेक्ट करता है हमारे बॉडी को। लेकिन कभी-कभी मिसकंसेप्शन के कारण, कुछ डिस्टर्बेंस के कारण जो हमारा प्रतिरक्षा हमारे शरीर के अगेंस्ट में हो जाता है और हमारे अच्छे सेल को डैमेज करने लगता है। जैसा कि आपने पहले सुना होगा कि पाकिस्तान में ऐसा हुआ था कि वहाँ का जो रक्षा प्रणाली थी वही सरकार पे हावी हो गई थी और सरकार पे कब्जा कर ली थी और अपना शासन लगा दिया था। ठीक उसी तरह जो हमारा डिफेंस मैकेनिज्म है वो हमारे बॉडी के अगेंस्ट हो जाता है और हमारे अच्छे सेल को डैमेज करने लगता है। तो ऐसी जब स्थिति आएगी तो आपको हाइपर थायराइडिज्म और हाइपोथायराइडिज्म दोनों होने की संभावना होती है। अगर ऑटोइम्यून डिजीज़ के कारण आपको हाइपरथायराइडिज्म का प्रॉब्लम हो गया है तो उसको मेडिकल टर्म में ग्रेव्स डिजीज़ बोला जाता है, और ऑटोइम्यून डिजीज़ के कारण हाइपोथायराइडिज्म का प्रॉब्लम हो गया है तो उसे कॉज्ड ऑफ हाशमिटोज डिजीज़ बोला जाता है। तो ये हो गया ऑटोइम्यून डिजीज़ के कारण आपको हाइपरथायराइडिज्म और हाइपोथायराइडिज्म दोनों का प्रॉब्लम हो सकता है। कभी-कभी देखा गया है कि thyroid ग्लैंड के अंदर में नॉन कैंसरस लम्प्स जो है डेवलप हो जाता है। इस स्थिति में भी आपको thyroid ग्लैंड अफेक्टेड होता है और thyroid का हार्मोन का सिक्रेशन कम हो जाता है, तो फिर आपको thyroid की प्रॉब्लम हो सकता है। कभी-कभी thyroid ग्लैंड में कैंसरस सेल भी डेवलप हो जाता है, और ये बहुत कम होता है, लेकिन जब अगर ऐसा कुछ हुआ तो भी आपका thyroid ग्लैंड डिस्टर्ब हो जाता है और वैसे इसी में आपको हाइपर और हाइपो दोनों की स्थिति बन सकती है। दूसरा है एक्यूट इन्फेक्शन। कभी-कभी इन्फ्लेमेशन हो जाता है आपके thyroid ग्लैंड में। ये कैसे होता है? जब कभी कोई पैथोजेंस अटैक करता है आपके शरीर में और आपका फेसिंग जो है उससे thyroid ग्लैंड से हो जाता है तो उसको अफेक्टेड कर देता है, उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाएगा। तो वैसे में भी आपको thyroid ग्लैंड से जो thyroid hormone का सेक्रेशन हो रहा है, जो प्रोडक्शन हो रहा है, प्रोड्यूस हो रहा है, वो एडिक्वेट अमाउंट में नहीं होगा, कम या अधिक दोनों हो सकता है। तो इसको एक्यूट thyroid प्रॉब्लम बोला जाता है। अन्य कॉजेज़ में हम इसको जेनेटिक कैरेक्टर्स भी मान सकते हैं। जैसे अगर माता-पिता को अगर है thyroid की प्रॉब्लम तो बच्चे को भी होने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहता है। अगर सिर्फ माता का है तो 50% और माता-पिता दोनों का है तो 75% thyroid का प्रॉब्लम होने की संभावना ज़्यादा होता है। इसलिए प्रेगनेंसी पीरियड में ये बार बार रूटीन चेक में thyroid का चेक किया जाता है ताकि आपका thyroid को जो है कंट्रोल रखा जाए और आपके बच्चे को भी thyroid की प्रॉब्लम नहीं। इन सभी कारणों में आज जो सबसे बड़ा कारण है वो है एक्सेसिव हॉट इनटेक और एक्सेसिव कोल्ड इनटेक। फ्रिज आज हर घर घर में है और वही फ्रिज आपको बहुत सारी बीमारियों का कारण बनता है। उसमें से एक बीमारी आपको thyroid है। जब भी आप फ्रिज का सामान खाते हैं वो टू मच कोल्ड होता है और जब आप उसको लेंगे तो आपका फर्स्ट जो है thyroid ग्लैंड फेसिंग होता है और वैसे में आपको thyroid की प्रॉब्लम होता है, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक के रूप में लेते हो या फिर फ्रिज का पानी पीते हो। जो लोग अधिक से अधिक चाय और कॉफ़ी पीते हैं उनको भी यह thyroid का प्रॉब्लम होने की प्रोबेबिलिटी जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि गर्म चाय हो या कॉफ़ी हो आ, इतना गर्म होता है जो कि आपके आ, सेल को डैमेज कर देता है। तो आप अगर ज़्यादा चाय और कॉफ़ी लेते हैं तो ये समझ के रखिए कि भविष्य में आपको thyroid का प्रॉब्लम होने की संभावना ज़्यादा है। तो ये सब चीज़ है जिसको ट्रिगर फैक्टर है आपको thyroid होने का। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप रोक सकते हैं, जिसको, जिससे आप बच सकते हैं। जो बड़ा फैक्टर है वह है आज का खान पान। हम जो भी खाना खाते हैं ये कभी सोचते नहीं है कि जो खाना हमको प्रकृति ने उपलब्ध कराया है वो इसलिए कि शरीर को न्यूरिशमेंट मिले, शरीर को हमको ऊर्जा मिले, लेकिन हम जो खाना खाते हैं वो टेस्ट के लिए खाते हैं, जिह्वा के स्वाद के लिए खाते हैं। आप खुद से कभी सोचिए कि फास्ट फूड जो अवेलेबल होता है क्या उसमें कोई न्यूट्रिशन वैल्यू है, कोई प्रोटीन मिलता है? आपको प्लेन कार्बोहाइड्रेट मिलता है, स्पाइस मिलता है, सैचुरेटेड फैट्स मिलता है, ना उसमें आपको डाइटरी फाइबर मिलता है, ना मिनरल्स है, विटामिन्स है। तो कैसे सही होगा हमारा स्वास्थ्य, कैसे स्वस्थ हम रहेंगे? चूँकि पूरे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, मिनरल, विटामिन्स की बहुत ही ज़रूरी होता है। ये वैसे चीज़ खाना चाहिए जो हमको बॉडी को न्यूरिशमेंट मिले।
तो अगले वीडियो में हम देखेंगे कि हमको क्या-क्या खाना चाहिए और किस किस खाने को हमको नहीं खाना चाहिए, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है thyroid के प्रॉब्लम अगर है उसको मैनेजमेंट करने में। तो आप दूसरा वीडियो ज़रूर देखिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।